रायपूर ट्राफिक विभाग मस्ट, जनतात्रस्ट, राजधानी, नो एंट्री में प्रतिबंधित गाड़ियों पर महर्बान पंदरी ट्राफिक ठाना प्रभारी नो एंट्री के बावजूड विधान सभा से मोवा के रास्ते शहर में घुस रहे भारी वाहन लगा रहे जा राइपुर, राजधानी शहर के अंदर वाहनों की भीड को कम करने और जाम की स्थिती से निपटने बचने के लिए शहर के अंदर भारी वाहनों के लिए नो इंटरी का प्रावधान रखा गया है जिससे आवागम सुचारो रूप से हो सके इसके बावजूद शहर को जाम से निजात नहीं मिल पा रही है जिसकी जांच परताल की गई जांच में ये बात निकल कर सामने आई कि शहर में जाम की समस्या के जिम्मेदार खुद प्रावधिक विभाग है इसकी एक मुख्य वजह है कि नो इंटरी के बाद भी दिन में भारी वाहन शहर में खुस रही है इस वजह से शहर में आए दिन जाम लग रहा है लोगों के जान का खत्रा निरंतर बना रहता है भीड भरे हिस्सों में नोइंटरी के बावजूद भारी वाहनों के प्रवेश होने के कारण हाथसों का अंदेशा भी बना रहता है जिसे लेकर पंदरी ट्राफिक ठाना प्रभारी एमपी तिवारी जी से बात किया गया तो चौकाने वाली बात सामने आए उनका साफ साफ कहना है कि हम इसमें कुछ नहीं कह सकते हमको इसकी जानकारी नहीं है सबका बीट बटा हुआ है मैं इसका जिम्मेदार नहीं हूँ इस बात से आप लोग अंदाजा लगा सकते है जिसको राजधानी की प्रैफिक की जिम्मेदारी दी गई है उनका ये बयान गैर जिम्मेदाराना है आखिर इसके इशारे पर नो एंक्री में प्रतिबंधित गाडियों का प्रवेश होता है ये एक बहुत बड़ा सवाल है आपको बता दे विधान सभा से शंकर नगर मोवा सड्डू लोधी पारा पंदरी में सुभा पांच बजे से रात बारा बजे तक भारी वमाल धुलाई वाहनों पर पूरी तरह से प्रवेश निशेद किया गया है फिर भी भारी वाहनों के गुजरने का सिलसिला बदस्तूर दिन भर चलता रहता है आखिर कौन है इसका जिम्मेदार इस बज़े से मोवा सड्डू दलदल सिवनी लोधी पारा चौप पंदरी पर भी वाहनों का तापी जाम लगाता है विधान सभा के रास्ते शहर में धारी वाहन प्रक बेधड़क घुस आते हैं इन में अधिकतर निर्मान सामगरी के दम पर भी शामिल हैं प्राफिक दिभाद के कुछ दिम्मेदार अफसर कर्मचारी द्वारा गाड़ी मालिकों से मिली भगत कर इन गाड़ियों को चंद कुछ रूपए लेकर शहर में घुसने दे दिया जाता है इसका भुपतान आम जंता को भोगना पड़ता है राज़ानी का ये आलम है तो बाकी जगहों का क्या आलम होगा आप समझ सकते होंगे 36 गड़ के रायपूर से अब्दुल सलाम कादरी की रिपोर्ट